हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं dashamlav ka vargmul. दोस्तों, मैंने दशमलव के वर्गमूल के लिए एक और वीडियो अपलोड किया है, आपको उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड सारे वीडियोस प्लेलिस्ट में अवेलेबल होते हैं। basic math का एक प्लेलिस्ट है जिसमें आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे। basic math में मैंने अभी तक जो भी वीडियो अपलोड किया है, जिस भी टॉपिक पे वीडियो अपलोड किया है, वो सारा वीडियो उस प्लेलिस्ट में अवेलेबल है। पिछले वीडियो में हमने दशमलव वर्गमूल को भाग विधि से बनाया था। आज के वीडियो में हम इस तरह के क्वेश्चंस को देखेंगे और इसमें ऐसे क्वेश्चन में ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है तो हमें पता नहीं चलता है कि इसका आंसर क्या आएगा। इसको हम लोग भाग विधि से नहीं बनाएंगे, इसको हम लोग शॉर्टकट मेथड से बनाएंगे। और जब आप इस तरह से इस क्वेश्चन को बनाना सीख जाएंगे तो आपका आंसर हमेशा सही आएगा और आपको कहीं पर भी ऐसे क्वेश्चन में दिक्कत नहीं आएगी। देखिए, हमारा क्वेश्चन है zero point zero zero two five, ठीक है। हम सब जानते हैं कि 25 का वर्गमूल 5 होता है, लेकिन यहाँ पर इसके आगे दो जीरो भी है, तो इसका आंसर क्या आएगा? यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिख रहा है, इन चारों में से इसका क्या आंसर आ सकता है। पहले हम सीखेंगे इसको हम कैसे बनाते हैं, ऐसे क्वेश्चन को हम लोग कैसे बनाएंगे। तो सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि 25 का वर्गमूल कितना होता है, 5। ये सब लोग जानते हैं, 25 का वर्गमूल होता है 5। अब यहाँ पर टोटल कितना अंक है, दशमलव के बाद टोटल 4 अंक है, तो 4 का हम आधा कर देंगे। 4 अंक है तो 4 का हम आधा कर देंगे, तो 4 का आधा कितना हो गया, 4 का आधा हो जाता है 2। तो हमें दशमलव के बाद दशमलव के दाईं तरफ हमें सिर्फ 2 ही अंक रखना है। तो एक अंक तो हमने लिख दिया है 5, क्योंकि वो 25 का वर्गमूल होता है, ठीक है। तो एक अंक और हमें लिखना है, तो हम क्या लिखेंगे, 0 लिखेंगे और इसके बाद हम दशमलव लगा देंगे और यहाँ पर आप 0 लगा सकते हैं। तो इसका आंसर क्या आ गया, zero point zero zero two five का आंसर आ गया 0.05। तो यहाँ पर आपको बस ये देखना है कि दशमलव के बाद जितना भी अंक रहेगा, अंक हमेशा सम संख्या में ही रहेगा। जब भी उसका पूरा पूरा वर्गमूल निकलेगा, अंक हमेशा सम संख्या में ही रहेगा। जैसे कि यहाँ पे 4 है तो 4 का आधा कर दिया हमने 2, ठीक है। तो इसका मतलब हुआ कि दशमलव के बाद यहाँ पर 2 ही अंक आएगा, तो यहाँ पर दशमलव के बाद 2 ही अंक आएगा। 25 का वर्गमूल 5 होता है तो 5 हमने लिख दिया। तो एक अंक और हमें लगाना था, एक अंक और हमें लिखना था यहाँ पे, तो हमने क्या लिखा, 0। तो इसका आंसर आ गया 0.05। तो ये वाला आपका आंसर हो गया, ओके। अब यहाँ पर है zero point zero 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 three six. सब लोग जानते हैं कि 36 का वर्गमूल 6 होता है, चलिए 6 लिख दिया हमने। अब यहाँ पर देखिए दशमलव के बाद कितना अंक है, 1 2 3 4 5 6, 6 अंक है। तो 6 का आधा करेंगे कितना हो जाएगा, 6 का आधा हो जाएगा 3।
तो एक अंक तो हमने यहाँ पर लिख दिया है, अब हमें दो अंक और लिखना है। तो दो अंक और कौन सा लिखेंगे? तो यहाँ पर हम दो जीरो लगाएंगे, दो जीरो लगाएंगे। तो अब ये तीन अंक बन गया, ठीक है, अब ये तीन अंक बन गया। तो इसके बाद हम यहाँ पर दशमलव लगा देंगे और यहाँ पर हम जीरो लगा सकते हैं। तो इसका आंसर आ गया zero point zero zero six, ये वाला आपका आंसर हो गया। एक और क्वेश्चन हम लोग लेते हैं यहाँ पे, मान लीजिए कि ज़ीरो पॉइंट एट वन है, ठीक है, इसका वर्गमूल हमें निकालना है। तो ज़ीरो पॉइंट एट वन है तो इक्यासी का वर्गमूल कितना होता है? नौ, सब लोग जानते हैं इक्यासी का वर्गमूल होता है नौ। तो यहाँ पर दो ही अंक है, दशमलव के बाद दो ही अंक है, तो दो का आधा करेंगे तो कितना हो जाएगा? एक होगा, यानी कि दशमलव के बाद हमें एक ही अंक लिखना है। तो एक अंक हमने लिख दिया है नौ, नौ के बाद हम डेसिमल दे देंगे और यहाँ पर जीरो दे देंगे, जीरो पॉइंट नाइन। तो ये इसका आंसर हो गया ज़ीरो पॉइंट एट वन का वर्गमूल हो गया ज़ीरो पॉइंट नाइन। दोस्तों यहाँ पर तो हमने देखा कि हमने जितने भी वर्गमूल निकाले सबके दशमलव के बाद सम अंक था, ठीक है, सम अंक था। सम अंक क्या था देखिए, यहाँ पर चार अंक है, ठीक है, दशमलव के बाद चार अंक यहाँ पर है, दशमलव के बाद यहाँ पर छः अंक है, दशमलव के बाद यहाँ पर दो अंक है, दो चार छः, दो चार छः क्या होता है? सम संख्या होती है। तो हमने सम संख्या वाला देखा, हमने डेसिमल का जितना भी वर्गमूल निकाला वो सब क्या था? सम संख्या में था। तो आपके दिमाग में ये बात आ रही होगी कि यहाँ पर अगर चार छः आठ दस ऐसा कोई भी अंक रहे तो उसका वर्गमूल हम इस तरह से निकाल सकते हैं, लेकिन अगर एक अंक, दो अंक, तीन अंक, पाँच अंक, सात अंक रहे तो उसका वर्गमूल हम कैसे निकालेंगे। चलिए आगे हम उसी के बारे में पढ़ते हैं। यहाँ पर है zero point zero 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 six seven six. देखिए यहाँ पर टोटल कितना अंक है, टोटल कितना अंक है? छः है। छः सौ छिहत्तर का वर्गमूल कितना होता है? छः सौ छिहत्तर का वर्गमूल हम निकालेंगे तो उसका वर्गमूल होता है छब्बीस। तो छः का आधा कितना होता है? छः का आधा होता है तीन, तो हमें तीन अंक ही लिखना है, तो छब्बीस हमें लिख दिया, यानी कि दो अंक हमने लिख दिया है, एक अंक हमें और लिखना है, तो हम क्या लिखेंगे? जीरो, और इसके बाद हम दशमलव देंगे और ये जीरो, तो zero point zero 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 six seven six का आंसर हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू सिक्स। अब यहाँ पर देखिए वन पॉइंट टू वन है, यानी कि अगर हम दशमलव हटा देंगे तो ये क्या हो जाएगा? एक सौ इक्कीस हो जाएगा। और एक सौ इक्कीस का वर्गमूल कितना होता है? एक सौ इक्कीस का वर्गमूल होता है ग्यारह, ठीक है, इतना क्लियर है। एक सौ इक्कीस का वर्गमूल होता है ग्यारह, लेकिन यहाँ पर पॉइंट लगा हुआ है, यहाँ पर पॉइंट लगा हुआ है, दशमलव के बाद कितना अंक है? दो अंक है, दशमलव के बाद दो अंक है, दो का आधा कितना होता है? एक, दो का आधा करेंगे तो एक होगा, और एक सौ इक्कीस का वर्गमूल ग्यारह होता है, तो पहले हम ग्यारह यहाँ पर लिख देंगे और दो का आधा होता है एक, तो एक अंक के बाद हम दशमलव लगाएंगे, एक अंक के बाद दशमलव लगाएंगे। वन पॉइंट टू वन का वर्गमूल हो गया वन पॉइंट वन, ये हो गया आपका आंसर। अगर यहाँ पर रहता है ज़ीरो पॉइंट वन टू वन, तब हम इसका वर्गमूल कैसे निकालते? यहाँ पर दशमलव के बाद तीन अंक हैं, तो 121 का वर्गमूल होता है ग्यारह, हम सभी जानते हैं 121 का वर्गमूल ग्यारह होता है। जब यहाँ पर दो अंक था तो उसका मैंने आधा कर दिया, दो का आधा एक हो गया। और यहाँ पर कितना है, यहाँ पर तीन अंक है, तो तीन का आधा क्या करेंगे, तीन का आधा डेढ़ होता है, तो इसलिए ज़ीरो पॉइंट वन टू वन का वर्गमूल नहीं निकलेगा। ठीक है, अगर दो अंक रहता, चार अंक रहता, छः अंक रहता तो हम उसका आधा कर सकते थे, लेकिन यहाँ पर तीन अंक हैं, तीन अंक रहेगा, पाँच अंक या फिर सात अंक रहेगा तो उसका वर्गमूल नहीं निकलेगा। दशमलव के बाद अगर पाँच अंक रहे, सात अंक रहे, नौ अंक रहे, एक अंक रहे तो उसका वर्गमूल नहीं निकलेगा। ठीक है, अब यहाँ पर एक और एग्जाम्पल हम लेते हैं, जैसे कि हम ले रहे हैं टू पॉइंट फाइव, इसका वर्गमूल निकालना है, तो कैसे निकालेंगे? दशमलव के बाद यहाँ पर कितना अंक है, एक अंक है। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि पच्चीस का वर्गमूल होता है पाँच, पच्चीस का वर्गमूल पाँच होता है। अब हमें क्या करना है, दशमलव वाले वर्गमूल में हम क्या करते हैं, दो अंक रहता है तो दो का आधा एक कर देते हैं, और चार अंक रहता है तो चार का आधा दो, इस तरह से करते हैं। अब एक है तो एक का आधा हम कैसे करेंगे, एक आधा नहीं कर सकते, तो इसलिए टू पॉइंट फाइव का वर्गमूल नहीं निकलेगा। दोस्तों आई होप आपको Decimal square root वाले क्वेश्चन में अब कहीं पर भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं फिर आप लोगों के लिए एक वीडियो बना दूंगी। एंड ये वीडियो अगर हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिए।